Hello everyone, welcome to study notes education. I hope आप सभी ठीक होंगे। लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती न्यू नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है। बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन है। हंड्रेड से ज़्यादा पोस्ट हैं, कुछ परमानेंट पोस्ट भी हैं। सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर सैलरी बनने वाली है। अगर आप अदर स्टेट के हैं, एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। डिटेल्स के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं ये नोटिफिकेशंस कहाँ से रिलीज़ हुई है। ये नोटिफिकेशंस रिलीज़ हुई है राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा। ये नोटिफिकेशंस 9 मई 2022 को रिलीज़ हुई है। प्राध्यापक विद्यालय यानी लेक्चरर स्कूल के निम्नलिखित विषयों के पदों पर भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया जा रहा है। पद स्थायी और अस्थायी है, यानी पोस्ट जो है वो परमानेंट भी हैं और टेम्पररी भी हैं। चलिए आगे पोस्ट और सब्जेक्ट्स देख लेते हैं। हिंदी में टोटल 28 पोस्ट हैं, अंग्रेजी में टोटल 26 पोस्ट हैं, सामान्य व्याकरण में टोटल 25 पोस्ट हैं, साहित्य में 21 पोस्ट हैं और व्याकरण में टोटल 2 पोस्ट हैं। कुल मिलाकर लगभग 100 पोस्ट हैं। अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो हिंदी व अंग्रेजी के लिए कंसर्न सब्जेक्ट में सेकेंड क्लास पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, फोर्टी एट मार्क्स के साथ शिक्षा शास्त्री व बीएड की डिग्री होनी चाहिए। सामान्य व्याकरण, साहित्य एवं व्याकरण के लिए Shastri Sanskrit examination with Sanskrit medium and second class Acharya degree Sanskrit medium examination in the concerned subject में फोर्टी एट परसेंट मार्क्स होना चाहिए, शिक्षा शास्त्री की डिग्री होनी चाहिए। तो ये सारी क्वालिफिकेशंस दी हुई है, आप डिटेल में पढ़ लीजिए। व्याकरण और सामान्य व्याकरण के लिए क्वालिफिकेशंस दी हुई है, आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा। और राजस्थानी कल्चर का नॉलेज होना चाहिए। पे लेवल की बात करें तो pay matrix level L twelve grade pay forty eight thousand, जो लगभग फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर सैलरी बनेगी। आयु सीमा की बात करें तो एक जुलाई 2022 को न्यूनतम आयु 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष से कम होनी चाहिए। इसमें कुछ विशेष कैटेगरी के कैंडिडेट्स को आयु सीमा में छूट मिलने वाली है, जो नियमानुसार हैं। राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुष को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की जो महिलाएं हैं उनको दस वर्ष की छूट मिलेगी। सामान्य वर्ग की जो महिलाएं हैं उनको सिर्फ पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। और जो विधवा एवं विच्छिन्न विवाह महिलाएं हैं उनके लिए कोई अधिकतम आयु सीमा निर्धारित नहीं की है, उनके लिए सिर्फ मिनिमम आयु 21 होनी चाहिए।
चयन प्रक्रिया की बात करें तो रिटन एग्ज़ाम होगा। परीक्षा का स्थान जो तिथि है वो अभी नहीं आया है, आगे उसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आवेदन करने की जो तिथि है वो 16 मई 2022 से 14 जून 2022 तक है। ये नोटिफिकेशन 9 मई को रिलीज़ हुई है, लेकिन आवेदन करने की जो तिथि है वो 16 मई 2022 से 14 जून 2022 तक है, यानी 14 जून 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें एक पॉइंट दिया है कि राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग की क्रीमी लेयर श्रेणी के आवेदक तथा राजस्थान राज्य से भिन्न राज्यों के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आवेदक सामान्य वर्ग के अंतर्गत आते हैं। यानी कि आप अदर स्टेट से हैं, एलिजिबल हैं, अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म भरना होगा। आप किसी भी कैटेगरी के हों, लेकिन आप जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म भर सकते हैं। अगर आवेदन करने में आपसे कोई गलती हो जाती है, उसका संशोधन करना चाहते हैं तो आपका पाँच सौ रुपये का शुल्क लगेगा। इसलिए फॉर्म भरने से पहले सारी चीज़ों को, सारे डिटेल्स को अच्छे से भर लीजिए, पढ़ लीजिए, उसके बाद ही फॉर्म फिल करिए। संशोधन से संबंधित कुछ नीचे नोट्स दिए हुए हैं, आप उनको डिटेल में पढ़ लीजिएगा। अगर परीक्षा शुल्क की बात करें तो सामान्य वर्ग राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु तीन सौ पचास रुपये रखी गई है। राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आवेदन के लिए दो सौ पचास रुपये। निःशक्त जन राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग तथा जिनकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है उनके लिए एक सौ पचास रुपये और टीएसपी क्षेत्र के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं बारह जिले के समस्त तहसीलों के सहरिया आदिम जाति के आवेदन के आवेदकों हेतु एक सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क रखा गया है। नीचे बाकी डिटेल्स दिया हुआ है, इसके पीडीएफ का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां अच्छे से चेक कर लीजिए, उसके बाद ही आवेदन करिए। आवेदन करने की स्टार्टिंग जो तिथि है वो 16 मई 2022 है और अंतिम तिथि 14 जून 2022 तक है। आई होप आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।